दुनिया की एक ऐसी अद्भूत चीज़ें जो आप जिंदगी में पहली बार देखो के चलिये शुरू करते हैं पहली मीटिंग में ही वाटर पार्क लेकर चले जाओ बंदी को वो भी सर्प्राइस विजिट ये चेहरा अगर शादी के बाद धुलाना तो रोने के अलावा आप्शन नहीं बचेगा कोई अब इसे ही देख लो एक जटके में न सिर्फ बैक फ्लिप मारी बल की खुद को रेट में बैलेंस भी किया ये फ्रूट मैंने कभी खाया तो नहीं है पर इसे देखकर जो मुह में पानी आता है ना मैं बता नहीं सकता कितना उताबला हो रखाओ में ये फ्रूट ट्राय करने के लिए कभी सोचा बर्फ की नदी में फिशिंग कैसे की चाती है अगर नहीं तो जरा इसे देखिए यहां ये भाई साहब बर्फ की परत के दूसरी और मौझूद मचली को पगड़ने के लिए बर्फ को तोड़ने की कोशिश कर रहे है कहां से लाते हैं लोग इतना टैलेंट बंदा सायकिल भी चला रहा है और वो भी उसके उपर खड़ा होकर और सर पर LED भी बैलेंस की हुई है एक लाइक तो बनता है इस बंदे को इसे देखकर एक बार तो मुझे भी लगा कि ये बिल्डिंग गिर रही है कमाल 3D बिलबोर्ड है ये तो ये है परफेक्ट ट्रैंपोलाइन जंप ये बंदा ऐसे उचल रहा है जैसे स्पाइडर मैन का रिष्टेदार हो पर इसकी परफेक्ट लेंडिंग मुझे काफी कमाल लगी मैटल के ब्लॉक्स को कुछ इस तरीके से शेप किया जाता है पर ये सारा काम मशीन्स करती हैं कारण आप वीडियो में देखकर समझी गए होंगे सुट्टे तो तुम समने फूक रखे हैं पर अब उनकी मैनुफैक्ट्रिंग भी देख लो कुछ इस तरीके से तंबाको भरा जाता है सिगरिट्स में जो फिर आपके लिवर में कुछ ऐसे ही टार भरती है यहां खाना तयार हो रहा है वो भी पूरे आटोमेटिक तरीके से यानि अगर मसालों का सही हिसाब पता हो तो अब कोई भी शेफ बन सकता है बस यह मशीन खरीदने के पैसे होने चाहिए अंडों को पेंट करने का यह वीडियो मुझे काफी कमाल का लगा पर मुझे यह समझ नहीं आया यह अंडों को पेंट कर क्यों रहा है यह कटोरी तो बिलकुल नई सी हो गई वैसे इतना अमीर कॉन है जो सोने की कटोरियां साफ करवा रहा है बाई साब यह स्किल्स बंदा इतनी सारी रिंग्स को एक साथ बैलेंस कर रहा है वो भी बिना एक भी रिंग गिरा है ऐसे टाइट होकर खड़े हो गए है किसी को इस फ्रूट का नाम पता हो तो बताओ जरा कमेंट्स में यह गेम मुझे काफी कमाल का लगता है जहां इस बड़े कुबारे के एक तरफ एक बंदा बैटता है और दूसरी तरफ से एक बंदा कूटता है और आगे बैठा बंदा ऐसे उचल कर दूर जाकर गिरता है जीवन में एक बार तो ट्राइक करना है यह भी यह मशीन कमाल की है देखो कैसे सलक पर पड़ी घास फूस को अच्छे तरीके से साफ कर रही है काश कोई चोटी मशीन होती ऐसी ताकि घर की सफाई में कमर न मुड़ती मेरी जैसे हम इंसानों को कोविट के बाद जगा जगा सेनिटाइस किया जाता है वैसे ही यह मशीन भेड़ और बकरियों को सेनिटाइस करती है ताकि उन्हें इंफेक्शन से बचाया जा सके बहिया यह क्या चल रहा है यहां यह बॉल हवा में कैसे तैर रही है जैसे बंदा मजे से पंच किये चा रहा है वैसे कंसेंट्रेशन बढ़ाने के लिए यह गेम काफी अच्छा है ऐसा लग रहा है मानो किसी ने असली स्प्रिंग्स की मदद से इसे बनाया है इस आर्टिस्ट को एक लाइक तो बनता है आईस स्काइंग तो देखिए पर यह सैंड स्काइंग पहली बार देखिए यह बंदी गाया भी ना हो जाए इस रेत में दुनिया में टैलेंट की कोई कमी नहीं है अब ज़रे इस भाई को देखिए जिसने फल को ऐसा काटा की गुलाब का भूल बन गया और अब चाइना के शिंजियांग में इस्तित यह खुबसूरत घास का मैदान देखिए जिसे नलाती प्रेरी ग्रास लेंड कहा जाता है और रोड की किनारे बना लड़की का यह स्टैचू इस जगा की खुबसूरती में चार चांद लगा रहा है यह कार को डखने का सिस्टम मस्त है यह तो ओपन गैराज पार्किंग हो गई या कहें की कार टेंट में पार्क हो गई मेरे इसे लेने का मन तो काफी है पर पहले उससे कार लेनी पड़ेगी दोस्तों ऐसी बेंचिस तो हमारे पार्क्स में भी होनी चाहिए या मज़ा आता होगा ना अब ये लोग तो एक एक करके इस पर बैठे लेकिन हमारे बंदे तो एक बार में ही इस पर चड़ कर गिरा देने वाले हैं आपने मार्शल आर्टिस्ट को डंडे को ऐसे घुमाते देखा होगा पर अब आप इसे सीख भी सकते हो इस बंदे का टुटोरियल देखकर मेरे सर में दो बार डंडा जोड से लगने के बाद से तो मैं गिवप कर चुका हूँ स्टन्स कई देखे पर ऐसा स्टन्ट पहली बार देखा इसमें कमाल की कॉरिगरफी भी है बैलैंस भी है और स्किल्स भी है क्या दोड़ना बंदा इन लोगों के कंदे पर इस बंदे ने ये जो भी बनाया है ये देखने में तो काफी कमाल की चीज़ लग रही है पर खाने में कैसी है ये किसी ने खाई है तो वो कॉमेंट्स में लिक कर बताएं दोस्तों अब आपको एक ऐसा नजारा दिखाता हूँ जो जितना खुबसूरत है उतना ही डरा देने वाला है सेंट्रल चाइना के डैबी माउंटेंस के बीच हवा में लटकी ऐसी सीड़ियां बनी हुई है जरा सोचिए कि लोग इनके उपर से कैसे जाते होंगे और ये सफर कितना डरावना होता होगा इस बंदे ने नजाने कितनी मेहनत की होगी कितनी बार फिल हुआ होगा तब जाकर ये वीडियो बन पाई होगी ये कैसी साइकिल है भाई इतनी उची साइकिल की इस पर बैठ कर ही खंबे पर लगे तार चूलें मैंने तो पहली बार देखी है वैसे बंदा काम तो बड़ा रिस्की कर रहा है नीचे गिरा तो हड़ियां टूटिंगे और उपर उठा तो करंट भून देगा अंडे के चिलके उतारने में आलस आता है तो ये मशीन खरीद लो जो आपके काम को आसान कर देगी वैसे इस मशीन को दिन के दो अंडे चीलने के लिए मत लेना इतनी मेहनत तो घुद कर लो यार स्पाइडर मैन सबने देखा है पर आज स्पाइडर वुमेन भी देख लो ये बंदी जिस स्पीड से दिवार पर चड़ी है ये आम इंसान तो काता ही नहीं है क्या आप भी इस बात से अगरी करते हैं